जिला सोलन के कंडा घाट के भगास गाम में नाले के किनारे संदिक्त परिस्तितियों में 80 वर्षिय बजूरुक की लास मिलने से क्षेतर में संसनी फैली हुई है जानकारी के इनसार जब गाम का व्यक्ति नाले के पास से गुजर रहा था तो उसकी नजर वहां अचेत अवस्ता में पड़े बजूरुक पर पड़ी व्यक्ति ने पास जाकर देखा तो बजूरुक की मौत हो चुकी थी उसने तुरंट इसकी सूचना गामवासियों और पुलिस को दे पुलिस मौके पर पहुंची और शवक कबसे में लेकर सोलन की क्षेतरी अस्तार भेज दिया गया मामले की पुस्टी करते हुए अत्रिक्त पुलिस अधिक्षे कमन मोहन सिंग ने बताया कि व्यक्ति मानसिक रूप से परेशान था और वकुछ दिनों से लापता था जिसके गुमसूदके की रिपोर्ट भी थाने में दर्स करवाई गई थी फिलहार पुलिस ने मामले दर्स कर लिया है और बज़र्ग की मौत किन कारणों से हुई है इसकी जांच की जा रही है